हेलो गाइज, मैं Aman Singh, motivational speaker, career coach and consultant. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप कक्षा 10 पास होने के बाद कौन-कौन सी कैरियर अपॉर्चुनिटी आपके पास रहती हैं, आप किस-किस कैरियर में, किस-किस फील्ड में आप अपना बेस्ट कैरियर बना सकती हैं। यदि आपको पढ़ना है तो आप पढ़ने के लिए कोर्सेज भी अवेलेबल हैं, आप पढ़ के भी कोर्स अपना बेस्ट कैरियर बना सकते हैं, फ्यूचर में अच्छा पैसा कमा सकते हैं। और यदि आपको नहीं पढ़ना है, आपका पढ़ने में मन नहीं लगता है, तो भी मैं उसके बारे में बात करूंगा कि आपका पढ़ने में मन नहीं लगता है तो भी आप बहुत अच्छा पैसा कमा सकते हैं। तो ये वीडियो को आप पूरा देखिएगा और पूरा लास्ट तक वीडियो को देखिएगा। ये चाहिए वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग और यूजफुल होने वाला है। तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आपके कोर्सेज। तो हेलो गाइस, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे जो कैरियर आफ्टर 10th प्लस, ठीक है, जब आप कक्षा 10 पास हो जाते हैं उसके बाद के क्या-क्या कैरियर ऑप्शन आपके पास होते हैं, आप क्या-क्या कर सकते हैं अपनी लाइफ में, जिसके बारे में बात करेंगे। देखिए, आप लोग एक बात याद रखिएगा, जब आप कक्षा 10 पास होते हैं ना, तो यही एक ऐसा टाइम होता है जिस टाइम में आपकी पूरी ज़िंदगी ज़्यादा से ज़्यादा समय व्यतीत होगी। क्योंकि यदि आप कक्षा 10 में हैं, आपको इंजीनियर बनना है, तो आप पूरी ज़िंदगी इंजीनियर बन के ही व्यतीत करेंगे। अगर आपको डॉक्टर बनना है ना, तो आप यहीं से फील्ड सेलेक्ट करेंगे डॉक्टर बनने के लिए और पूरी ज़िंदगी आप डॉक्टर बनेंगे। तो ये एक ऐसा स्टेज होता है जहां से आपकी ज़िंदगी एक नए मोड़ पर जाती है, एक नए दिशा पर जाती है, और आपको क्या करना होता है इसके बारे में। तो देखिए, यहाँ पे मैं कुछ ऐसे कोर्सेज के बारे में बताऊंगा जो तो पढ़े लिखे, मतलब पढ़ लिख के होंगे, आपको पढ़ना पड़ेगा, कॉलेज जाना पड़ेगा, और कुछ ऐसे कोर्स के बारे में बताऊंगा जो आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है, आप खुद अपने टैलेंट को पहचान कर वो कोर्स कर सकते हैं। तो जो बिना पढ़े वाले कोर्स हैं उनको मैं लास्ट में डिस्कस करूंगा, और पहले हम लोग जान लेते हैं कि यदि आप 10th पास आउट हो चुके हैं, इसके बाद आप कौन-कौन सी फील्ड में अपना बेस्ट कैरियर बना सकते हैं। तो चलिए देखते हैं। जब आप 10th बच्चों पास होते हैं, इसके बाद आपके पास सिर्फ 3 ऑप्शन होते हैं। तीन ऑप्शन कौन-कौन से? या तो आपको साइंस लेके 11th पढ़ना है, 11th पढ़ने के लिए, ठीक है, क्योंकि आज 12th तक पढ़ना अनिवार्य है या कंपलसरी है। तो देखिए, यहाँ पे तीन ऑप्शन में पहला है साइंस, दूसरा है कॉमर्स और तीसरा है आर्ट। तो पहले हम साइंस के बारे में बात करते हैं। देखिए, जो साइंस होता है, साइंस फील्ड वाले लड़कों में इतना अच्छा होता है, मतलब कि ये फील्ड वाले लड़के किसी भी फील्ड में या किसी भी फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, किसी भी फील्ड में किसी भी कोर्स को ये लोग कर सकते हैं। जिसने साइंस लिया है वो सभी फॉर्म को अप्लाई कर सकता है और कोई भी कोर्स वो कर सकता है। अब साइंस को दो भागों में बांटा गया है, एक हो गया पीसीएम, फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ। क्या है बच्चों? मैथ। और दूसरा है फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, पीसीबी, ठीक है। यदि आपका इंजीनियरिंग में मन है, ठीक है, आपका टेक्निकल में मन है, आपको इंजीनियरिंग करना है, हैकिंग करना है, है ना, और इंटरनेट से संबंधित, कंप्यूटर से संबंधित जानकारी लेनी, केमिकल से संबंधित जानकारी लेनी है, तो आप पीसीएम ले सकते हैं, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ। यदि आपको डॉक्टर बनना है, दवाई बनाना है, है ना, फार्मा इंडस्ट्री में काम करना है, नर्सिंग करना है और बहुत ढेर सारे लैब वैब में आपको काम करना है, तो आप पीसीबी ले सकते हैं, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, क्लास 11th में, ठीक है। और यदि आपने 11th में कुछ गड़बड़ किया तो समझो हट गए, ठीक है, आप लोग यहाँ समझ चुके। इसके बाद अगर दो नंबर दो पे आता है कॉमर्स। यदि आप कॉमर्स ले, लेते हैं तो आप कौन-कौन से फील्ड में जा सकते हो और कौन सी बेहतर अपॉर्चुनिटी होती है। तो देखिए, कॉमर्स फील्ड वाले जो लड़के होते हैं वो सबसे पहले अकाउंटेंसी देखते हैं। अकाउंटेंसी का मतलब होता है जो बड़े-बड़े बिजनेस होते हैं, ठीक है, उनका अकाउंट संभालना, अकाउंट मैनेज करना कि कितना रेवेन्यू हुआ, कितना हमको घाटा लग रहा है, कितना फायदा हो रहा है, कितने प्रोडक्ट बिक रहे हैं, ये सब चीज़ें संभालना होता है अकाउंटेंसी, ठीक है। जो कॉमर्स लेते हैं, कहते हैं जो कॉमर्स लेके इलेवंथ और ट्वेल्थ में पढ़ते हैं वो लोग बहुत आगे तक जाते हैं जीवन में, क्योंकि वो लोग बिजनेस करते हैं। और बिजनेस करने वाला सोचो बहुत पैसा, बिजनेस में अथाह पैसा है, बहुत पैसा है, ठीक है। और मतलब मुझे भी बहुत बिजनेस पसंद है, लेकिन पहले जब मैं मतलब 10th पास आउट हुआ तो मुझे ऐसा कुछ पता ही नहीं था कि ऐसे कॉमर्स लिया जाता है, है ना, ठीक। फिर, फिर बिजनेस मैनेजमेंट का कोर्स होता है, फिर सीईओ बना जाता है, कुछ भी नहीं पता था क्योंकि मेरे समय इतनी ढेर सारे रिसोर्सेज नहीं थे, कोई मुझे बताने वाला नहीं था। लेकिन आप लोगों के पास हैं, ठीक है, मैं आपको बता रहा हूं, आप लोग इसको करिए। देखिए, यदि आपको बिजनेस करना है, आपको लगता है कि मैं भाई बिजनेस ही करूंगा, अपनी पूरी ज़िंदगी में बिजनेस ही करूंगा, तो आप कॉमर्स लीजिए। क्या लीजिए? कॉमर्स लीजिए। इसमें अकाउंटेंसी, बिजनेस स्टडीज़ के बारे में दिया जाता है, आपको बिजनेस के पढ़ने के बारे में दिया जाएगा, बिजनेस प्लान समझने के बारे में दिया जाएगा, ठीक है। आप बड़े-बड़े बिजनेस को समझोगे या खुद का बिजनेस भी स्टार्ट करोगे, उसको कैसे चलाना है, कैसे रेवेन्यू जनरेट करना है, कैसे प्रोडक्ट बेचना है, कैसे मार्केट में उतरना है, ये सब, ये सब चीज़ों के बारे में आप पढ़ेंगे। इसके बाद इकोनॉमी के बारे में पढ़ेंगे। और कॉमर्स लेने वाले सबसे खास बच्चों की आदत ये होती है कि जब वो बिजनेस करते हैं ना तो उनके नाम के पीछे सीईओ लगता है। जैसे Aman Singh CEO, CEO of the कोई भी कंपनी, जैसे मेरा चैनल ही है, है ना, कि Bioaman, नाम, नाम क्या है मेरा, Aman Singh CEO of the Bioaman channel, है ना, ऐसे सीईओ लगता है। सीईओ मतलब बहुत बड़ी बात होती है यार नाम के पीछे लगना। जैसे आप लोग आज आप लोग देख रहे हैं जो दुनिया का सबसे रईस इंसान है उसका नाम है जेफ बेजोस, ठीक है, और वो सीईओ है किसका, अमेजॉन का। अमेजॉन आपने सुना होगा और आपने खरीदारी भी की होगी, ठीक है। इसके बाद देखते हैं आर्ट। तीसरा ऑप्शन आता है आर्ट। आपके पास 10th के बाद तीन ही ऑप्शन होते हैं इलेवंथ में पढ़ाई करने के लिए, साइंस, कॉमर्स और आर्ट। आर्ट में आप बहुत ढेर सारी चीज़ें होती हैं, आर्ट के बारे में आप जानते ही हैं ना, तो इसके बारे में हो गया आर्ट। तीन विषय लेकर आप पढ़ सकते हैं। इसके बाद यदि आपको 10th के बाद इलेवंथ पढ़ना ही नहीं है, है ना, तो आप दो कोर्सेज कर सकते हैं। इंडिया में दो कोर्सेज अवेलेबल हैं। एक है तो एक तो है आईटीआई। आईटीआई क्या होता है? इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट, है ना, मतलब इंडस्ट्री लेवल पे आप जाके काम करेंगे। ये लगभग छः महीने से इसका कोर्स शुरू होता है, छः महीने, एक साल, दो साल आप शुरू होता है। और आईटीआई में एक अच्छी बात है कि ये इंजीनियरिंग भी होता है और नॉन इंजीनियरिंग भी होता है। यदि आपको इंजीनियरिंग करना है तो भी आप आईटीआई कर सकते हैं, यदि आपको नॉन इंजीनियरिंग करना है तो भी आप आईटीआई कर सकते हैं, क्योंकि इसमें बहुत ढेर सारी ब्रांचेस होती है और बहुत ढेर सारे कोर्स अवेलेबल होते हैं। इसके बाद आप 10th के बाद सीधे पॉलिटेक्निक कर सकते हैं। यदि आपको पता है कि भैया मुझे इंजीनियर बनना है, ठीक है, मुझे टेक्निकल में जाना है, मुझे मैकेनिकल में जाना है, मुझे कहीं भी मतलब इलेक्ट्रिकल में जाना है, तो आप इंजीनियरिंग कर सकते हैं। इसके लिए आप पॉलिटेक्निक कर सकते हैं। इसमें सीईटी का एक फॉर्म आता है, कॉमन एंट्रेंस टेस्ट, ठीक है, कॉमन एंट्रेंस कॉमन इंट्रेंस टेस्ट का आप एग्जाम दीजिए, क्वालिफाई कीजिए और फिर पॉलिटेक्निक करने लगिए। लगभग आपको चार साढ़े चार साल का पड़ता है, ठीक है। अब देखते हैं कुछ डिप्लोमा कोर्सेज। डिप्लोमा कोर्सेज मतलब जब आप 10th पास हुए हैं, अब आपको 11th नहीं पढ़ना है, मुझे डिप्लोमा करना है, तो देखिए डिप्लोमा कोर्सेज में कुछ है कि डिप्लोमा इन इंटीरियर डिजाइनर। जो देखिए डिजाइनर होते हैं, जैसे घर का डिजाइनर हो गया, इंटीरियर कपड़े का डिजाइनर हो गया, मोबाइल का डिजाइनर हो गया, कार का डिजाइनर हो गया, मतलब इंटीरियर बाहर का जो दिख रहा है ना उसको डिजाइनर करना, ठीक है, उसको, उसके लिए डिजाइनर होते हैं, उसका डिप्लोमा ले सकते हैं आप। इसके बाद डिप्लोमा इन इंग्लिश। अब जैसे आपको अपना खुद का इंग्लिश स्पीकिंग क्लासेस चलानी है, ठीक है, तो आपको डिप्लोमा लेना पड़ेगा। पहले खुद तो इंग्लिश सीखोगे तभी तो सिखाओगे ना, तो इसके लिए होगा डिप्लोमा इन इंग्लिश में आप डिप्लोमा ले सकते हैं। इसके बाद है डिप्लोमा इन फोटोग्राफी। अगर आपको फोटोग्राफी करना है, अगर आपको लगता है कि मैं अपना कैरियर अब best कैरियर फोटोग्राफी में बनाऊंगा, तो आप डिप्लोमा ले लीजिए फोटोग्राफी में और एक शॉप खोल लीजिए, कहीं पर भी फोटोग्राफी का काम करिए, क्योंकि आज फोटोग्राफर बहुत ज़्यादा कमाते हैं, बहुत पैसा कमाते हैं। देखिए कोई भी, कोई भी फील्ड अच्छा या बुरा नहीं होता है, कोई भी फील्ड अच्छा या बुरा नहीं होता है, बुरा ये होता है कि आपको वो फील्ड पसंद नहीं है, ठीक है। आप जिस भी फील्ड में जाना चाहते हैं, अब आप, आप लोग संदीप माहेश्वरी सर का नाम जानते होंगे, किसका? संदीप माहेश्वरी, क्योंकि संदीप माहेश्वरी एक मोटिवेशनल स्पीकर है, लेकिन ये पहले एक फोटोग्राफर हैं, ठीक है, आज भी ये फोटोग्राफी करते हैं। देखिए हमारा एक दूसरा चैनल है Bioaman मोटिवेशन के नाम से, उसमें हम बहुत ढेर सारे मोटिवेशनल वीडियोस, मोटिवेशनल कंटेंट लेके आते हैं, तो आप लोग उस चैनल पर जरूर जाइएगा और उस चैनल को जरूर चेकआउट कीजिए, क्योंकि बहुत ढेर सारे इंस्पिरेशनल और उस चैनल पर हम लोग बहुत ढेर सारे लोग मिल के काम करते हैं, तो आप लोग समझ रहे हैं, ठीक है। तो आगे चलते हैं, आगे आप कोर्स कर सकते हैं डिप्लोमा इन होटल मैनेजमेंट। देखिए इतने कोर्सेज हैं जो आप class 10th पास होने के बाद कर सकते हैं। यदि आपको, यदि आपको आगे पढ़ाई करनी है, यदि आपको 10th पास होने के बाद कुछ आगे पढ़ाई करनी है तो आप लोग साइंस लीजिए। देखिए साइंस का सबसे बड़ा फायदा यह है कि साइंस वाले बच्चे किसी भी फील्ड में कहीं भी जा सकते हैं, ठीक है। साइंस वाले कॉमर्स में भी जा सकते हैं, आर्ट, आर्ट में भी जा सकते हैं, बिजनेस स्टडीज कर सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं। लेकिन कॉमर्स वाले बच्चे फिर डॉक्टर नहीं बन सकते, कॉमर्स वाले बच्चे मैथमेटिशियन मतलब कि इंजीनियर वगैरह नहीं बन सकते हैं, है ना। तो आप लोग इतना समझ लिए, इसको आपको कॉपी में नोट डाउन करना है तो नोट डाउन कर लीजिए। चलिए हम देखते हैं आगे। देखिए class 10th है, ठीक है, अपने लाइफ के लिए भैया सीरियस हो जाओ तुम लोग, क्योंकि class 10th ही एक ऐसा मतलब एक ऐसा स्टेज होता है जहां से आपकी लाइफ एक अलग मोड़ पर जाती है, एक अलग दिशा पर जाती है, ठीक है। तो आप अपने लाइफ को सुधार सकते हैं अभी। अब देखते हैं जैसे बिना पैसे, बिना मतलब बिना पढ़े वाले कोर्स, बिना पढ़ने, बिना पढ़े वाले कोर्स, बिना पढ़े वाले कोर्स ये है कि आप अपना ऑनलाइन सेटअप कर सकते हैं, बिना पढ़े आप ऑनलाइन में ही जा सकते हैं, ठीक है। ऑनलाइन, ऑनलाइन में सबसे पहला आता है नेटवर्क मार्केटिंग। क्या आता है बच्चों? Network marketing.
देखिए, नेटवर्क मार्केटिंग कोई करता नहीं है, लेकिन वास्तव में इस बिजनेस में बहुत पैसा है। आपको सिर्फ प्रोडक्ट रिप्रेजेंट करना होता है, प्रोडक्ट आपको लोगों को दिखाना होता है, अपना प्रोडक्ट बेचना होता है। आप जितने प्रोडक्ट ढेर सारे बेचते हैं, जितने लोगों को आप इकट्ठा करते हैं, जितने हर महीने प्रोडक्ट बेचते हैं, उसका बहुत ज़्यादा रेवेन्यू आपके अकाउंट में जाता है। इसके बाद आप नेटवर्क मार्केटिंग कर सकते हैं। यदि आपको ये नेटवर्क मार्केटिंग पसंद नहीं है तो आपके लिए बहुत ढेर सारे कोर्स हैं, जैसे आप वीडियो एडिटिंग का कोर्स कर सकते हैं। वीडियो एडिटिंग, जैसे आज हम लोग यूट्यूबर हैं, हम लोग वीडियो एडिटर को हायर करते हैं, वीडियो, वीडियो एडिटर जो होते हैं उनसे मिलते हैं, उनको पैसा देते हैं कि आप भाई आप आइए हमारी वीडियो को एडिट करिए, हमारे चैनल्स ऑनलाइन पोर्टल को संभालिए, ठीक है, और उनको हम लोग पैसा भी देते हैं, ठीक है। देखिए, आप वीडियो एडिटिंग का कोर्स कर सकते हैं। इसके बाद आप स्क्रिप्ट राइटर, स्क्रिप्ट राइटर मतलब कि हमारे चैनल के लिए, जैसे हमारा एक दूसरा चैनल है Bioaman Motivation, हम लोग उसमें स्क्रिप्ट राइटर को ढूंढ रहे हैं कि जो स्क्रिप्ट हमारे लिए मोटिवेशनल स्क्रिप्ट लिख सके, नई नई मोटिवेशनल स्क्रिप्ट लिख सके, हम लोग उसको हायर कर रहे हैं और उसको बहुत अच्छा पैसा देते हैं, लगभग चालीस हज़ार से ऊपर ही उनकी सैलरी रहती है। समझिए कि हमें ऑनलाइन पैसा मिल रहा है तो हम लोग देने में हमें हिचकिचाहट नहीं होती है। इसके बाद अब है ब्लॉगिंग। ब्लॉगिंग, अब जैसे ये है कि आप लोग देखे होंगे कि आपका कोई भी क्वेश्चन फंसता है तो आप यूट्यूब पे जाके देख लेते हैं वीडियोस। अगर कोई बंदे ऐसे होते हैं कि उनको वीडियो नहीं देखना है, उसको स्क्रिप्ट पढ़ना है, तो वो बच्चे ब्लॉगिंग करते हैं, वेबसाइट में जाते हैं, वेबसाइट में लिखते हैं, अपना जो टैलेंट होता है उसको बताते हैं लोगों को, लोग आके उसे पढ़ते हैं, वहाँ पर भी ट्रैफिक जनरेट होता है, वहाँ से पैसे आते हैं। इसके बाद आप कर सकते हैं ब्लॉगिंग के बाद आप वेबसाइट डिज़ाइनर, वेबसाइट डिज़ाइनर मतलब कि आप वेबसाइट डिज़ाइन कर सकते हो और इसमें बहुत ढेर सारा पैसा है। इसके बाद आप बन सकते हैं ऐप डेवलपर। देखिए, यदि आप class 10th में हैं और आपका पढ़ने लिखने में अब मन नहीं लग रहा है, अब आपको नहीं लग रहा है कि मुझे आगे पढ़ना चाहिए और मुझे पढ़ने में मन नहीं लग रहा है, तो आप लोग ऑनलाइन में आके ऑनलाइन से बहुत ढेर सारा पैसा कमा सकते हैं। बस ये आज ऑनलाइन से लाखों लाखों रुपए कमा रहे हैं महीने, कौन सी लाखों क्या करोड़ों रुपए कमा रहे हैं। कैरी मिनाटी मतलब सालों में पता नहीं कितने करोड़ रुपए कमा लेता होगा सिर्फ ऑनलाइन, सिर्फ यूट्यूब से। और आप एक अच्छा यूट्यूबर बन सकते हैं। यदि आपके पास पढ़ाने का शौक है, आपके पास कोई डांस करने का शौक है, आपके पास गाना गाने का शौक है, तो आप एक अच्छा यूट्यूबर बन सकते हैं। यूट्यूब पे आके अपने पैशन को दिखा सकते हैं, अपने टैलेंट को दिखा सकते हैं और एक अच्छा यूट्यूबर बन सकते हैं। देखिए, अगर आपको पढ़ने में मन नहीं लगता है, पढ़ने में दीदा नहीं लगता है, तो आप लोग छोड़ दीजिए पढ़ाई और इलेवेंथ से ही आ जाइए यूट्यूब पे, आ जाइए ऑनलाइन पोर्टल पे, वेबसाइट बनाइए, ऐप बनाइए और किसी कंपनी के लिए काम करिए और धीरे-धीरे करके खुद का ब्रांड बनाइए और स्टार बन जाइए। ठीक है, तो चलिए आज का वीडियो बस यहीं तक, क्योंकि ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा लंबा हो गया है। और फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में। और हाँ, class 10th की जो साइंस है मैं इसी चैनल Bioaman पे पढ़ाऊंगा, तो आप लोग बने रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। class 10th साइंस का पहला चैप्टर है जो रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण, इसी चैनल पे पढ़ाऊंगा। तो चलिए पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए ऑल द बेस्ट।